गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब आसा करती हूँ कि आप लोग अच्छे होंगे और अपने घर में स्वस्थ होंगे मैं ससीव इंडियन लाइफ इस्टाइल भी ससीव में आपका स्वागत करती हूँ और इस समय मेरी वाकिंग चल लई है इसके बाद मैं कप्रे डाल रही हूँ और मैंने उधर आलू बॉयल करने के लिए बैठा दिया है आलू बॉयल हो जाएंगे मुझे आलू के पराठे बनाने है मैंने यहां देखे मेरे आलू बॉयल हो चुके है मैंने इसमें नमक डाल दिया है लैसन छोटे छोटी बारिक काट के डाल दिया क्योंकि मुझे लैसन बहुत पसंद है और मैंने प्याज इसमें डाल दिया है हरी मिल्ची, कस्तूरी मेथी, कड़ी पत्ता, और धनिया. इन सभी को मैंने मिक्स कर लिया है. आटा मैंने गुत के रख लिया था, सॉप्ट आठा चाहिए इसके लिए मैंने सॉप्ट आठा गुता है, उसके अंदर मैं इसको भरके में बेल के, फिर बस यहां मेरे पराठे रेडी हो रहे हैं. यहां मैंने सुद्गी लगा दिया है, अब यह अच्छे से पराठे सेख लूँगी. पराठे मैं इधर बना रही हूँ और मैं इसको सर्फ करूंगी मीठी चटनी के साथ, दही के साथ और अचार के साथ. यह चीनी और नारियल पिसा हुआ, आटा एक केजी भुना हुआ, सौफ भुनी हुई, पिसी हुई. और यह है बादाम पिसा हुआ, और यह है सोट. आप लोग यह सोच चेंगे कि यह कौन सा कीचन है, तो यह मैं नीचे आई हुई हूँ आटी के कीचन में, और बस यहाँ पर तयारिया होने जा रही है पंजीरी बनाने की, और यह आटी है जो पंजीरी भी बनाएंगी. और हमनों से मिलके पंजीरी बलाएंगे, तो बस उसे की तैयारें सुन कर रहे हैं, और फिर बनाना ही स्टार्ट करते हैं, इसमें मैं आटी के सेल्फ पर बैठी हूँ, क्योंकि मैं छोटी थी, और मुसे चलाया नहीं जा रहा था, तो मैं आ गई हूँ और इसके सेल्फ पर और बैठ गई हूँ, अंटी नहीं ये सुध घी लिया है, और यहां हमारा कराही बिल्कुल भी गर्म है, और इसमें धीमी धीमे करके आंटी यहां पे सुध घी डाल रही हैं, और ये जो भी बनेगा सुध घी में बनेगा, और एक साथ घी नहीं डालेंगी, क्योंकि इनको तो हल्वा नहीं या वह लड़ू नहीं बनाना है इसमें घी उतना ही पड़ेगा जितना यह पंजीरी बन जाए जो कटोरी मिले के आदमी चम्मत से खा सके इसलिए आंटी ने इसमें ज्यादा घी एक साथ नहीं डाला है धीमे धीमे एड करती जाएंगे मिक्स करती जाएंग तो यहां हमारा यह गर्म हो चुका है और आंटी पूरी तर से इसमें डाला है सोट को ही इसमें पकाना है वो भी ज्यादा नहीं पकाना है यूंकि बाकी सारी समागरी जो है आंटी ने पहले ही से भुन के रखी है यह है बदाम बदाम आंटी ने पूरा एक केजी लिया है भून जएक बूह नारे को पीस लिया था है यह सौंफ सौंफ को वह आंटी ने हलका सा शेक के और भून लिया है पीस लिया तो इसमें कुछ भी ऐसा नहीं है कि जो नीब इसमें सब्लीची स्पारखाल मिक्स करने केस्ट प्यूरत कि ईलाची का फ्लेवर अगर आपकोड़ाची एड्ज़ी से anytime आड़की worth किसी को कमर वगेरा में अकसर लोगों को और तो को मतलब दर्द रहता ही रहता है या जेंस को भी है काम कर रहे हैं तो ठंडिया सुरू हो गई है हमारी और उनके लिए भी यह बहुत अच्छा है यूज करना चाहिए यहां आंटी ने आटा यूज किया है यह भी भूना हुआ है अच्छे से तो यहां बस मिक्स करना है और यहां यह नारियल है और चीनी है तो आपको जितना मीठा खाना है आप उसमें उतना ही डालिए अगा आपको हलका मीठा खाना है तो आप हलका खाईए और मेन है कि नारियल अच्छे से डालिए तो इसमें इसका जो पंजीरी है वो काफी आंटी की अच्छी आती है तो मैंने भी खाया है और मुझे बहुत टेस्ट इसका अच्छा लगा तो मैंने का आंटी मुझे भी सिखा दीजी क्योंकि ठंडी आ रही है मैं भी अपने मतलब फैमिली के लिए घर पे और बच्चों के लिए बना दूंगी तो आंटी आंटी बनाना ही स्टार्ट किया था तो मुझे कहा चलो बना दूंग ऑ आंटी मैं दब्ला बनाया थी अ किसरे शचरे बनाएं पंजरी जरे खोटे और शम्राश बंद बतते ज़ाज कितना कितना उस में क्या-क्या पडासा बिर मैं उसमें एड़् कर एट नाँटी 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 जबाद जबाद फ्रेंड्स आँटी के घर के आने के बाद मैं थोड़ी रियर पैठी थी उसे कुझे नूम लगे मैं सोगी फिर अभी ज़स्त थोड़ी तुबाद उठी हूँ और फिर मैं चट पी आके पैठ गई हूँ और मैं आप लोगों को बताती हूं कि मैं कहां जा रही हूं मैं जा रही हूं कौलकंता । पोलकंता हमारा ट्रांसफर हुआ है कंपा का जाना गई और वहां पे अभी सारा हमें हमें कैठल करना है थोड़ी तो थोड़ी मुस्किल होती है आप एक जगह से दूसरे जगह जाकर सेट होना बहुत ही मुस्किल है और लेकिन करना तो है ही फैमिली के साथ में यह सब तो चलता रहता है लेकिन थोड़ी सी प्रावलम भी होती है हम लोगों को भी एक जगह से दूसरे जगह जाकर सेट हो जा वैसे तो यह हमारे जीमन का हिस्सा है और इस हम कहले थो अगर इसको के बॉजिटीव गया में ली तो ये बी होता है कि नईने शीडियों से नुजने शीडिश होती है इसे हम लुक को अराम से देख लेते हैं नईने सीडियों को और अब चलते हैं कुलगत्ता में और देखते हैं कि कुलगत्ता हमें कैसे अपनाता है और हम वहाँ पे क्या क्या करते हैं और कैसे सेट करते हैं घर को और में ये है कि समय करोना चल रहा है करोना के समय में नई जग़ जाना और सेट होना वैसे तो वहाँ पे घर ले लिया गया है लेकिन अभी घर भी मिलना बहुत मुस्किल था क्योंकि हस्बेंट जो है उनको करोना हॉस्पिटल में ही चौब करना है तो फिर तो मुस्किल है कि आप ये समझ सकते हैं कितना मुस्किल है हाँ लोग जो हैं वो हमारा थालियों और तालियों के साथ स्वागत बहुत किया था लेकिन अब देखते हैं कि अब कितना स्वागत वहां हमारा होता है क्योंकि एक नैचरल वे में कहें तो पता चलेगा अब हमें भी क्योंकि पंजाब में तो हमें कोई चीज की प्रॉब्लम अभी नहीं हुई थी क्योंकि आप लोगों पताईए कि मेरे जो ऑनर हैं वो कितने अच्छे हैं और सुना है वहां पे भी कि बहुत अच्छे लोग रहते हैं और हमारा बहुत ध्यान भी रखेंगे और साइद थिंगिंग अच्छी हो लेकिन में है कि जो करोना काल जो है उसमें अपनी सेप्टी सबको जारा जरूरी है और देखरीक भी जादर जरूरी है तो देखते हैं कि वहां पे क्या होता है और आप बताते ही रहेंगे आप लोगों तो कि क्या चब रहा है तो बस जाते हैं वहां और फिर आप लोगों से झाल झाल देखिए बच्चे मैं बाहर से देख रहे हैं बच्चे अंदर खेल रहे हैं और गुरु बाणी चल रही है टीवी पे तो फ्रेंट्स आज का वीडियो मैं यही समाप्त करती हूँ अगर आपको मेरा व्लॉग अच्छा लगता हो तो प्लीज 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 लाइक करिएगा सब्सक्राइब करिएगा और शेयर करिएगा और मैं आपसे लेक्ट वीडियो में फिर मिलती हूँ ओके फ्रेंट्स बाइब बाइब